जय हिंद, नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। इस वीडियो में मैं जो आप सबको जानकारी दूंगा वो जानकारी आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और ये जानकारी जुड़ी हुई है आपके मोबाइल डाटा से, आपके पर्सनल डाटा से, आपके सर्विस और पेंशन डाटा से कि ना जाने ऐसी कौन सी वेबसाइट आपके मोबाइल में ओपन हो जाए जिसके ज़रिए आपके मोबाइल का पूरा डाटा अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान में चले जाए। इसी के बारे में CGDA ने 4 सितंबर 2023 को एक Advisory जारी की है और उसी Advisory पर 6 सितंबर 2023 को PCDA ने यह लेटर जारी किया है। इसके अनुसार guidelines regarding domains registered by Pak malicious actors, कुछ ऐसी भारत सरकार की वेबसाइट्स जैसे कि केंद्रीय सैनिक बोर्ड हो, CGDA की हो, PCDA की हो, इसके साथ साथ स्पर्श की हो, ऐसी ही same to same website Pakistan ने भी बना ली है। आप अपने मोबाइल में जब इन वेबसाइट में एंटर करने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है कि आप गलत वेबसाइट में एंटर हो जाएं और वहां पे आपको सेम एक्टिविटी और लॉगिन विंडो मिलेगा। आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे लेकिन वो यूज़र नेम और पासवर्ड किसी और के पास चला जाएगा, यानी आपके मोबाइल का पूरा डाटा हैक हो जाएगा। तो जो CGDA ने लेटर जारी किया उसी के आगे PCDA ने यहाँ पे कुछ गाइडलाइन जारी की है जिसमें कहा है these websites are hosted to trap Indian defence personnel. जो ये वेबसाइट पाकिस्तान द्वारा बनाई गई है वो भारत के डिफेंस पर्सनल को ट्रैप करने के लिए बनाई गई है। जैसा कि इसमें लिखा है, as conveyed by CGDA headquarters office circular stated above, it is brought to the notice that few website have been registered under dot I N domain which are originally hosted by Pak based malicious actors. जिस वेबसाइट के पीछे डॉट इन लगा हुआ है वो पाकिस्तान की वेबसाइट है, इसके बारे में यहाँ पे कहा जा रहा है। तो आइए ज़्यादा देरी ना करते हुए सीधा हम CGDA ने जो लेटर जारी किया है 4 सितंबर 2023 को, उसके बारे में समझ लेते हैं। देखिए, it has been observed that few website have been registered under dot in domain which are originally hosted by Pak based malicious actors. These websites are hosted to trap Indian defence personnel. The list of websites identified till date are as under. Websites यानी और भी हो सकती है, लेकिन 4 सितंबर 2023 तक जो वेबसाइट्स ऐसी है संज्ञान में आई है, ध्यान में आई है, वो इस प्रकार है। देखें, C double O R D D E S dot in. हमारे इंडिया की जितनी भी सरकारी वेबसाइट्स होगी उनके पीछे dot G O V dot in लगा रहेगा, डॉट जी ओ वी नहीं लगा, इसका मतलब ये भारत की वेबसाइट नहीं है। दूसरा है K S B boards dot in. इसी प्रकार D O P T dot C C O R D desk dot in. फिर है K S B dot E S T dot in. हमारी जो वेबसाइट है वो है K S B dot G O V dot in. यहाँ पे एक वेबसाइट का नाम दिखाई नहीं दे रहा है। एक है C G D A dot E S T dot in, एक है एडमिन ब्रांच डॉट इन, एक है कोड ब्रांच डॉट इन, फिर code branch dot in, E admin dot in, admin desk dot in और K S B panel dot in. In website को आप भी आइडेंटिफाई कर लें। यहाँ पे हालांकि क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन मैंने आपको पढ़ के सुनाया है। तो जितनी भी वेबसाइट है जिसमें जी ओ वी डॉट इन नहीं है वो वेबसाइट पाकिस्तान की है, जिसमें डायरेक्ट डॉट इन लगा हुआ है और जो सरकारी मामलों से जुड़ी वेबसाइट है। आगे लिखा है कि further research at national levels is in progress, यानी इतनी वेबसाइट मिलने के बाद और भी रिसर्च किया जा रहा है ताकि जो इस प्रकार की पाक मालिशियस वेबसाइट्स है उनको ढूंढा जा सके और उनके ऊपर बैन लगाया जा सके। These domains can be use to launch spear phishing attack against armed forces. ये वेबसाइट आपकी जो इंडिया की भारत की वेबसाइट है उसमें भी आ सकती है, कहीं पे आपको पॉपअप में दिखाई दे सकती है, जिसकी वजह से फिशिंग अटैक हो सकता है, यानी आपके मोबाइल का डाटा है वो चुराया जा सकता है। In view of the above the following actions are to be taken immediately to contain spread of these campaigns, यानी और पाकिस्तान के मंसूबे कामयाब ना हो इससे पहले कुछ एक कार्रवाइयाँ हमें करनी है ताकि हमारे डिफेंस पर्सनल इन वेबसाइट के झांसे में ना आए। Block the malicious URLs mentioned at para 2 above at perimeter securely devices of, जितने भी है PCDA CGDA में डिवाइसेज है उनमें ऊपर जो वेबसाइट दी हुई है उनको यहाँ पे ब्लॉक करने के लिए लिखा हुआ है। तो जितने डिफेंस पर्सनल्स है वो भी इन यूआरएल्स को ब्लॉक कर सकते हैं। दूसरा है sensitize all personnel under respective AOR regarding these phishing campaign organizing from these phishing domains and download applications only from trusted website. जितने भी डिफेंस पर्सनल हैं इन वेबसाइट को ओपन ना करें और इन वेबसाइट के जरिए कोई एप्लीकेशन डाउनलोड ना करें।
नेक्स्ट है sensitize person to not enter their NIC login credential when redirected login page appears. कोई वेबसाइट आप ओपन करते हो और आपकी वेबसाइट ओरिजिनल ना होके उसमें जो एड्रेस बताए गए हैं, यदि पाक मालिशियस एक्टर्स के एड्रेस है तो आप अपने यूजर नेम और पासवर्ड को वहाँ पे एंटर ना करें। Forward any suspicious emails DCYA email ID without clicking on any link oblique opening any attachments और entering credentials for analysis and further guidelines. इस प्रकार का मामला संज्ञान में आता है तो PCDA और CGDA को उसकी जानकारी भेजनी है कि जो पाक मालिशियस एक्टर्स द्वारा इस प्रकार की वेबसाइट बनाई गई है और ये इसका एड्रेस है, ताकि उसके ऊपर रोकथाम लगाई जा सके। Post forwarding to DCYA, delete phishing emails from the inbox and trash folders of all the recipients. अपने ईमेल में भी हमेशा ध्यान रखना है, जितने भी फिशिंग ईमेल्स आते हैं उनको अपने इनबॉक्स से डिलीट कर देना है। साथ ही साथ जो ट्रेस फोल्डर्स होता है, जिनके पास में ईमेल आता है उसमें एक ट्रेस फोल्डर भी होता है, उसको भी खाली कर देना है। In view of the above, all the controllers are advised to ensure compliance of the guidelines given above and disseminate these guidelines to all their and sub offices for strict compliance. यानी जितने भी आपके ऑफिसेस है, सेक्शंस है, उनमें इन जानकारियों को फैलाना है। साथ ही साथ ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि जो डिफेंस पर्सनल है, जो पेंशनर्स है, डिफेंस के जितने भी पेंशनर्स हैं, वो भी इस प्रकार की जो फर्जी वेबसाइट से सावधान रहें। हालांकि इसमें बात कही गई है कि डिफेंस पर्सनल्स को अवेयर करना है, लेकिन PCDA द्वारा कोई भी जानकारी दी नहीं गई है, क्योंकि PCDA खुद की वेबसाइट नहीं चल रही है। इस प्रकार की जानकारियाँ PCDA और CGDA द्वारा अपनी वेबसाइट के ऊपर डालनी चाहिए, ताकि जितने भी डिफेंस पर्सनल्स और पेंशनर्स हैं वो भी इन जानकारियों से अवेयर हो सके। लेकिन ये सर्कुलर किसी ने स्कैन करके डाला है, अच्छी बात है, और सभी डिफेंस पेंशनर्स के लिए ज़रूरी है कि वो पाक मालिशियस एक्टर्स की जो वेबसाइट है उनको ओपन ना करें। भारत की जो वेबसाइट होगी उसके पीछे dot G O V dot in लगा रहेगा और डॉट जी ओ वी ना लगा रहे और सीधा डॉट इन लगा है, इसका मतलब वो मालिशियस वेबसाइट है। तो ये जानकारी लेके मैं इस वीडियो में आपके लिए आया, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस जानकारी को आप अपने तक सीमित ना रखिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि इस प्रकार की हरकतें जितने हैकर्स हैं, जितने फ्रॉडस्टर्स हैं और जितने भी पाक मालिशियस एक्टर्स हैं वो कर रहे हैं और लगे हैं कि एक नया स्पर्श नाम का सॉफ्टवेयर आया है जिसके नाम पर डिफेंस पेंशनर्स को हम बहकावे में लेके उनका बैंक अकाउंट खाली करें। बने रहिए चैनल के साथ, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे आपसे जुड़ी हुई इसी प्रकार की एक और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos. For more updates, subscribe to our channel and enjoy watching the videos.